हाय, क्या हाल है भाई, कैसे हो? हाँ सब ठीक? अरे कुछ तो बोल भाई। नहीं मतलब जिंदगी में हमेशा हैप्पी रहना चाहिए है? हाँ वो सब ठीक है, पर हर संकट का सामना हंसते मुस्कुराते करना चाहिए। अरे हाँ, पर सदा हंसते रहने से अपनी जिंदगी जीने का जो जज्बा है, अबे जितनी ज्यादा स्माइल कर रहा है ना तू, उतनी ज्यादा छलक छलक के दिख रही तुम्हारे दांतों में फंसी हुई मेथी की सब्जी। ऐसा क्या? लेकिन मैंने तो शेपू की सब्जी खाई थी, मेथी की नहीं।
छोटी बच्ची हो क्या?
छोड़ो।
तो करना।
डेंटल ट्रीटमेंट एक्सपेंसिव बिल्कुल नहीं होती, ये तो हम लोग हैं जो अपने इग्नोरेंस से इसे एक्सपेंसिव बना देते। डेली करेक्ट ब्रशिंग प्रैक्टिसेस और रेगुलर डेंटल ओपीडी विजिट से हम अपनी ओरल हेल्थ को अच्छे से मेंटेन रख सकते हैं, जिसके लिए थोड़ा पैसा तो लगता है, जैसे कि ओपीडी विजिट चार्जेस, यानी कि जो डॉक्टर आपको चेक करता है उसकी फीस, या फिर क्लीनिंग चार्जेस। लेकिन लोग अक्सर ये छोटे मोटे चार्जेस बचाने के लिए शॉर्टकट निकालते हैं, जो भी रेगुलर विजिट के प्रोटोकॉल्स है उन्हें इग्नोर कर देते हैं, और जिसके वजह से एक दिन दांत आपका अचानक से दर्द होता है और डॉक्टर जवाब देता है कि अब इसे क्लीनिंग की नहीं, रूट कैनल की जरूरत है। और रूट कैनल का खर्चा कितना? अगर आप मेट्रो सिटी में रहते हैं तो सात से आठ हजार एक दांत का, और ये खर्चा इंश्योरेंस में भी कवर नहीं होता। हाँ, अगर आप एमपी या एमएलए है तो सरकार आपका ख्याल रखती है, लेकिन हम तो यार एक सिंपल से इंसान है, सर्वसामान्य जनता, यार गिन चुन के दस पंद्रह बीस हजार रुपए अपनी सैलरी होती है, इतना खर्च हम नहीं कर सकते एक फटके में।
ठीक है।
इसलिए एडवांस में प्रिपेयर रहना बहुत जरूरी है, दांत सड़ने की नौबत ही ना आने दे। तो चलो आज आपकी ओरल हेल्थ हाइजीन प्रैक्टिसेस को एक स्टेप अपग्रेड करते हैं। रेगुलरली आप जितना चाहे एक्यूरेटली ब्रश कर लो, आपके दांत के कुछ कोने ऐसे होते हैं ना जहां पे ब्रश नहीं पहुंचता, इसका नतीजा ऐसे कोनों में तो सबसे पहले plaque जमता है, फिर वो plaque कुछ दिनों बाद डेंटल केरी यानी कि डेंटल कैविटी यानी कि दांतों की सड़न में तब्दील होता है, आपके दांत सड़ना शुरू होते हैं। ऐसे में ये ओरल irrigator आपको कंप्लीट अश्योरिटी देता है आपके ओरल हाइजीन की। इस मशीन को water dental flosser या dental oral irrigator भी कहते हैं। क्लीनिंग का इसका मैकेनिज्म वैसे तो बड़ा सिंपल सा है, पर इसके सोफिस्टिकेटेड साइंटिफिक नोजल्स और इस मशीन के मोटर का एडजस्टेबल फंक्शन इसे यूनिक बना देता है। पहले तो मशीन को फुल चार्ज करो, चार्जिंग के बाद पोर्ट के कवर को अच्छे से बंद कर दो, फिर इस मशीन से Water Tank को डिटैच कर दो, उसमें नॉर्मल वाटर फिल कर दो, मैक्सिमम 300 ml पानी भरा जा सकता है इसके टैंक में। फिर टैंक को मशीन के साथ अटैच कर दो। ना ना बिल्कुल डरना मत, IPX7 water proofing certification के साथ मिलती है ये मशीन। Water Tank में पानी फिल करने के बाद आपको आइडियल नोजल सिलेक्ट करना है क्लीनिंग के लिए। ये एक स्टैंडर्ड नोजल जेट है, ये नॉर्मल क्लीनिंग के लिए है और कंपनी एक एक्स्ट्रा जेट भी देती है। ये वाला ऑर्थोडोंटिक जेट नोजल है, ये उनके लिए है जिनको ब्रेसेस लगे हुए हैं। ब्रेसेस को हल्के फ्रिक्शन से क्लीन करने के लिए इसमें ब्रिसल्स अटैच किए हुए हैं। और ये रहा plaque ब्रश जेट, जिन्होंने गम्स में सर्जरी जैसे कि डेंटल इम्प्लांट फिट किया है या ब्रिज बना के अटैच कर रखा है, तो ऐसे में गम्स को एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत होती है। इनमें से आपको जो भी कोई सुटेबल जेट लगता है, उसे अटैच कर दो और इस मशीन को इस्तेमाल करना शुरू कर दो। ये देखो, ये कर दिया मैंने फिक्स और ये तैयार हुआ है इस्तेमाल के लिए अपना dental flosser. रुको, आपको डेमो दिखाता हूँ। ये मैंने नॉर्मल वाला नोजल फिट कर दिया। ये रहा ऑन ऑफ़ बटन और ये रहा स्पीड कंट्रोलर बटन। और अब कुछ इस तरीके से एकदम नज़दीक से दांतों की जड़ों पे और दांतों के बीच में जो गैप्स होती है ना, उन पे इसे छिड़कना है। ऐसे आप 30 सेकंड से लेकर 2 मिनट्स तक इसका यूज़ कर सकते हो। दांतों को सिर्फ़ आगे से नहीं, बल्कि अंदर से भी क्लीन कर सकते हो। यहाँ तक कि आप इसके जेट के स्पीड को भी कंट्रोल कर सकते हो। अगर आपकी टीथ सेंसिटिव है तो इसको आप लो स्पीड पे ही इस्तेमाल करो। इसके अलावा मीडियम और हाई सेटिंग्स भी इसमें अवेलेबल है। ये पल्स वाला सेटिंग गम को मसाज देने के लिए होता है। इस मशीन को फुल्ली चार्ज होने के लिए चार घंटे लगते और फुल्ली चार्ज होने के बाद आप इसे लगातार बाईस दिनों तक इस्तेमाल कर सकते हो। एफ़ वाई ए इस कंपनी का ये जो dental flosser है, ये बड़ा ही स्टडी है और इसकी ग्रिप एकदम कॉन्फिडेंट। ये जो डॉटेड वाला डिज़ाइन डॉटेड
कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लड़का ये।
मज़ाक नहीं कर रहा है, इसी टेक्सचर के वजह से हमें एक फर्म ग्रिप मिलती है ये प्रोडक्ट होल्ड करने में। इंडियन डेंटल एसोसिएशन की माने तो brushing में आपके दांत सिर्फ़ 60 परसेंट तक क्लीन होते हैं, लेकिन flossing से plaque रिमूवल यानी कि डेंटल क्लीनिंग आप 90 परसेंट तक अचीव कर सकते हो। वैसे तो flossing के लिए डेडिकेटेड इंटरडेंटल ब्रश भी मिलते हैं, लेकिन उनके दो साइड इफेक्ट्स है। एक तो इन्हें इस्तेमाल करते वक्त जरा भी एक्सेसिव प्रेशर गिर गया ना तो ये आपके गम्स को हर्ट कर सकते हैं, गम में ब्लीडिंग इन्फ्लेमेशन हो सकता है और इनको आप अगर गोल गोल घुमा के इस्तेमाल करोगे तो ये आपके दांतों के बीच की गैप्स और ज़्यादा ब्रॉड कर सकते हैं। लेकिन अगर आप flossing के लिए एफ़ वाई कंपनी का ये dental flosser इस्तेमाल करोगे तो इसमें से कोई साइड इफ़ेक्ट आपको नहीं होगा। ये एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है आपकी oralhealth के लिए। एफ़ वाई ए इस कंपनी का ये जो dental flosser है, ये मैंने अमेज़न से परचेस किया है, लेकिन परचेस करने से पहले मुझे ज़्यादा डिटेल में पता नहीं था इस मशीन के बारे में, तो अकॉर्डिंगली मैंने सोचा क्यों ना अपने फैमिली डेंटिस्ट के साथ थोड़ी सलाह मशवरा ली जाए इसके बारे में। मेरे डेंटिस्ट साहब इतने इंप्रेस हो गए, उन्होंने मुझसे पहले इसे ऑर्डर करा के मंगाया, यूज भी किया and he is quite satisfied with it. और अपने पेशेंट्स को भी रिकमेंड कर रहे कि आप इसे परचेस करो, रेगुलर यूज करो, ताकि मेरी शक्ल आपको बार बार देखनी ना पड़े। इसलिए मैंने भी इसे तुरंत परचेस किया, यूज किया और सही में मजा आ गया।
और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।
अगर आप भी अपने ओरल हाइजीन को लेकर कंसर्न हो तो इस प्रोडक्ट को आप परचेस करने के लिए कंसिडर कर सकते हो। बिंदास परचेस करो। इसकी बेस्ट बाय लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं, उस पर क्लिक करके आप परचेस कर सकते हो। इसके अलावा आपके क्या विचार है इस प्रोडक्ट के बारे में कमेंट बॉक्स में मेंशन करके मुझे बताना भूलना नहीं। वीडियो अच्छा लगा हो, अच्छा लगा ही होगा यार, प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। दस हजार सब्सक्राइबर्स बहुत जल्द होने अपने। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
आपके दवा दारू का इंतजाम कर दिया, आपकी दारू का नहीं दवा का। वो एक आदमी खुश हो गया बड़ा।